नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सर्वपितृ अमावस्या आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या है और इस दिन पितरों का अंतिम श्राद्ध तर्पण किया जाएगा। इस दिन कुछ महाप्रयोग भी किए जाते हैं।
आज हम बात करने वाले हैं पीली सरसों का। सरसों तो आपके घर में होगा। सरसों दो तरह का होता है, एक होता है ब्लैक और लालपन लिया हुआ और दूसरा होता है पीले कलर का। तो आज जो हम सरसों का प्रयोग बताएँगे वो पीले रंग वाले सरसों से ही आपको करना है। देखिए, धर्मशास्त्रों में माना गया है कि घर में अगर सुगंधित वातावरण आप रखें तो ये सबसे ज़्यादा शुभ और पवित्र माना जाता है, निगेटिव एनर्जी को दूर करने वाला माना जाता है। लेकिन घर में इष्ट देव को प्रसन्न करने के लिए आप धूप दीप तो जलाते होंगे, हर कोई अपने अपने धर्म के अनुसार यह जलाता ही जलाता है। अब धर्मशास्त्र के अनुसार घर का वातावरण स्वच्छ और पवित्र सुगंधित रहना बहुत आवश्यक है। तो ऐसे में आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। देखिए, अधिकतर आदमी जो लोग हैं, शाम में जब आप दिया बाती करते हैं तब या तो कपूर जलाते हैं या फिर सरसों के तेल के दिया में लौंग जलाते हैं। लेकिन आज जो हम आपको प्रयोग बताएँगे वो घर के नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए आपको पीली सरसों का कैसे प्रयोग करें, आज यही साझा करेंगे। तो नकारात्मक शक्तियां अगर जीवन पे हावी हो जाए, घर के लोगों पर हावी हो जाए, तो जीवन नरक बन जाता है। धन की कमी परेशान करती है। हमेशा ही जीवन में कुछ न कुछ ऐसी चीज़ें होती रहती हैं जो आपको तोड़ सी देती है। तो ऐसे में पीले सरसों का सिंपल सा प्रयोग जो आपके जीवन के हर परेशानी को दूर करेगा। देखिए, पीला सरसों जो है तांत्रिक क्रियाओं में भी यूज होता है और माँ बगलामुखी की पूजा में भी पीले सरसों का यूज होता है। अब आप सोचेंगे माँ बगलामुखी कौन है? ये शत्रुओं को समाप्त करने वाली देवी हैं माँ बगलामुखी, और इनकी आराधना विशेष तौर पर शत्रुओं से परेशानी होने पर की जाती है। अगर नियमित रूप से उनकी आप आराधना करते हैं, माँ बगलामुखी का नाम भी लेकर प्रणाम कर लेते हैं, तो शत्रु विरोधी चाहकर भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। एक सिंपल सा प्रयोग करें, पीले कपड़े ले लें, उसमें थोड़ा सा पीला सरसों लेकर बांध लें लाल धागे, मौली धागा के सहारे। अब माँ बगलामुखी को अर्पित कर दें, आपके समस्त इच्छाएं हाथों हाथ पूरी हो जाएगी। ये पीला सरसों बहुत चमत्कारी है, तो माँ बगलामुखी को आप पीली सरसों जरूर अर्पित करें ताकि जीवन में कोई परेशानी ना रहे और समस्त आपकी इच्छाएं पूरी हो जाए।
अब हम एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। कई बार क्या होता है ना, जीवन में परेशानी बहुत बढ़ जाती है, तब एक नियम बना लें। जब शाम में आप दिया बाती करते हैं, चाहे आप कपूर जलाते हैं या सरसों के तेल का दिया जलाते हैं, आप लौंग मत डालिए कुछ दिन। लौंग की जगह एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिए कपूर के सहारे, या आप दिया जो जलाएँगे सरसों के तेल का उसमें। अब इसी से पूरे घर में दीपक दिखाइए। यकीन मानिए निगेटिव ऊर्जा शांत हो जाएगी, क्योंकि जब सरसों जलता है तब अतृप्त आत्माएँ शांत हो जाती हैं। अब मान लेते हैं आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनको बहुत नज़र दोष लगती है, बहुत परेशानियां आती हैं, क्या करेंगे? जब आपको लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है, जब आपको लगे कि आप बहुत परेशान हैं, तब एक सिंपल सा प्रयोग करें। एक बर्तन ले लें, इसको अपने घर में चूल्हे पर चढ़ा दें। अब इस बर्तन को गर्म होने दें। इसमें एक टुकड़ा फिटकरी और थोड़ा सा पीली सरसों डाल दें। जब सरसों चटकने लगे तब इसका धुआँ को घर में फैलने दें। इसके बाद जब वो देखिए हल्का सा हो गया है, फिर इसको आप निकाल लें, ठंडा होने दें, एक कागज़ पे रखें, कागज़ पे रख के इसको ठंडा होने दें। अब इस कागज़ को लेकर जिसको भी नज़र लगा है उसके ऊपर से तीन बार या सात बार उल्टा वार लें, घर से बाहर फेंक दें। जो भी व्यक्ति पीड़ित है वो उसकी पीड़ाओं में जल्दी ही वो शांत हो जाएँगे, यानी उनकी पीड़ाएँ समाप्त हो जाएँगी, नज़र दोष तांत्रिक क्रियाओं से मुक्ति मिल जाएगी। तो ये प्रयोग बहुत सिंपल है। पीली सरसों का प्रयोग बहुत तरीके से किए जाते हैं। कई बार क्या होता है, राहु जीवन में बहुत परेशान करता है, और जब राहु परेशान करेगा ना तो जीवन में आकस्मिक समस्याएँ आती हैं, आकस्मिक बाधाएँ आती हैं, और जीवन में जैसे लगेगा सब कुछ खो रहा है। क्या करेंगे? बहुत सिंपल प्रयोग है। जब राहु परेशान करे तब राहु के नक्षत्र में ही प्रयोग करेंगे। अब राहु का नक्षत्र कौन सा है? पूर्वा भाद्रपद, स्वाति और आर्द्रा, ये तीन नक्षत्र राहु के हैं। जब ये नक्षत्र आए, चाहे वो किसी, किसी भी दिन आए, उस दिन ये प्रयोग करना है। थोड़ा सा पीला सरसों अपने हाथ में लेकर अपने ऊपर से सात बार वार ले। अब वार कर इसको कहीं भी बहते हुए नदी में प्रवाहित कर दें। जो पानी बह रहा है, अब मान लेते हैं आपके आसपास बहता हुआ नदी नहीं है, तब तब ऐसे में किसी पीपल के नीचे रख दें। ऐसा करने के समय कोई रोके नहीं, देखे नहीं, टोके नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप यकीन मानिए, राहु समस्या कभी नहीं देगा। जो जीवन में आकस्मिक समस्याएँ, बाधाएँ हैं, वो समाप्त हो जाएँगी।
एक सिंपल सा प्रयोग ये भी होता है कभी कभी क्या होता है, आप कभी कभी घर में कोई सुमंगल कार्य करते हैं, अचानक से बाधाएँ आ जाती है या लंबे समय से आपके घर में कोई सुमंगल कार्य हो ही नहीं रहे, लंबे समय से आपके घर में संतान की प्राप्ति नहीं हुई है, किसी का शादी ब्याह नहीं हुआ है, आप चाहकर भी पूजा पाठ नहीं कर पा पा रहे हैं, इसका मतलब है घर में दोष है। तब क्या करेंगे, तब एक छोटा सा काम करें, एक लाल रंग का कपड़ा ले लें, छोटा सा लीजिए, रुमाल के इतना बड़ा भी चलेगा। अब इसमें थोड़ी सी पीली सरसों रखें। अब हनुमान जी के पैर का सिंदूर, याद रखिए हनुमान जी के पैर का सिंदूर इसमें हल्का सा लगा लें, जो आपने पीला सरसों रखा है ना उसी में। अब इस लाल कपड़े का आप मौली धागा के सहारे पोटली बना लें और लाकर अपने घर के पूजा स्थान पे रख दें। घर के सभी कष्ट, दोष, बाधाएं, पीड़ाएं दूर होंगी, घर में सुमंगल कार्य होने लगेंगे, शादी विवाह भी होगा, संतान प्राप्ति भी होगी, घर में पूजा पाठ भी होगा, आप लोग तीर्थ यात्रा भी करेंगे। ये जो प्रयोग है ये आपके घर में आने वाली जो खुशियां हैं उसको रोकने में किसी को सहायता नहीं करेगी, बल्कि उसको दूर भगाएगी कि आपके घर में जो खुशियां आनी है उसको आने दीजिए। तो आज हम आपके साथ बहुत सिंपल सिंपल प्रयोग कर रहे हैं। ये चीज़ें आपके जीवन में बहुत मायने रखेगी अगर आप ये छोटा-छोटा प्रयोग कर लेते हैं तो। अगर जीवन में ज़्यादा परेशानी हो तब किसी भी शनिवार के दिन सुबह सुबह स्नान वगैरह करके अपने पूजा घर में बैठ जाइएगा और थोड़ा सा पीला सरसों एक दीपक जलाकर उसमें डाल दें। ओम बगलाए नमः, ओम बगलाए नमः का जप कीजिए, शांति मिलेगी। अगर छोटे बच्चे को नज़र लग गई हो तो अपने हाथ में थोड़ा सा पीला सरसों लेकर उसके सर से वार कर आग में जला दें, नज़र उतर जाएगी।
हो तब एक छोटा सा काम करें। नियमित रूप से जब आप दिया बाती करते हैं, शाम के समय अपने घर में धूप दीप दिखाते हैं, उस समय आप दीपक में एक चुटकी या फिर दो चार दाने के पीली सरसों के डालकर और फिर फिर आप पूरे घर में दिखाएं। इससे क्या होगा, जो भी अतृप्त आत्माएं हैं, जो भी आपके घर में वास्तु दोष है, जो परेशानी है, तंत्र क्रियाएं हैं, वो नष्ट हो जाएगी। करके देखें।
आप चाहें तो सरसों के साथ थोड़ा सा नमक, जरा सा एक चुटकी, और इसके साथ ही तीन साबुत सूखी हुई लाल मिर्च भी ले सकते हैं। और इसको आप कहीं भी बालकनी में, छत पे, कहीं भी आउट मतलब घर से बाहर निकल कर या अपने किचन में करेंगे तो आप व्यवस्था कर लें, नहीं तो मिर्ची का गंध अंदर आ जाएगा। तो आपको इसको जला लेना है। आप देखिएगा बच्चे को दोबारा नज़र नहीं लगेगी। या आप चाहें तो वार कर आप कहीं फेंक भी सकते हैं, पर पीछे मुड़कर मत। साथ ही अगर आपके घर के आसपास माँ काली का मंदिर है तो वहाँ से थोड़ा सा सरसों लेकर जाइए और वहाँ जो पुजारी होते हैं उनसे कहिएगा, वो सरसों पढ़ के दे देंगे। और फिर इस सरसों को आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े व्यक्ति हैं, आपको लगता है बार बार किसी का टोक लग जाता है, नज़र बद्दुआ लग जाती है, हाय लग जाता है, तो ऐसे में थोड़ा सा इसको आप उनके कमर में, गले में पहना दें या उनके तकिए के नीचे रख दें। चाहे तो घर के चारों तरफ भी छिड़क सकते हैं। तमाम परेशानियों से, मुश्किलों से बचे रहेंगे। करके देखें, एक बार में ही रिजल्ट आपको मिलने लगेंगे। अगर ग्रहों की पीड़ाएँ ज़्यादा परेशान करें, आपको लग रहा है कि तमाम ग्रह आपके विपरीत धारा में चल रहे हैं, तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। वैसे ये प्रयोग किसी भी शनिवार या मंगलवार के दिन करें। एक लाल रंग का रुमाल के इतना बड़ा कपड़ा ले लें, नया कपड़ा हो तो अच्छा होगा, और एक मुट्ठी पीली सरसों ले लें। अब इसको आप लेकर हनुमान जी के मंदिर जाएं। वहाँ पर हनुमान जी के मंदिर में जाकर पैरों का सिंदूर थोड़ा सा लेकर इस कपड़े पर लगा लें या फिर सरसों पे लगा लें। अब इसका पोटली बनाकर अपने घर के पूजा स्थान पे रख दें। हर तरह के नकारात्मक ऊर्जाओं से बचे रहेंगे। रात में सोने के पहले एक चुटकी सरसों अपने ऊपर से उतार के घर के मुख्य दरवाजे के बाहर फेंक दें तो किसी भी तरह का नकारात्मक ऊर्जाओं से रक्षा होती है, मुक्ति मिलती है। और यहाँ तक कि कहा जाता है कि सरसों के दाने घर के बाहर बिखेरने से तंत्र मंत्र क्रिया भी असर नहीं करती। फिलहाल विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।